हमने आपसे कम्युनिटी सेक्शन में एक पोस्ट डाल के आपसे पूछा था कि अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो हमारे लिए तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो आपने ढेर सारे प्रश्न हमसे पूछे हैं और हम अब हमारी बारी आपके प्रश्नों का जवाब देने की। चश्मे का नंबर कैसे घटाएं? देखिए, चश्मे का जो नंबर होता है कि 40 साल के बाद हमारा जो जो आप आँख के सामने जो काला सा देख रहे होते हैं, बेसिकली वो होल होता है और उसके पीछे एक रेटिना होती है। वो जब लाइट वहाँ पे जाके पड़ती है तो आपको जो है कोई भी चीज़ दिखती है। तो जो आपका जो रेटि जो रेटिना जो आपको दिखती है, प्यूपिल्स जिसे बोलते हैं, जो जो होल है, होल के चारों तरफ मसल्स होते हैं। वो मसल को खींचते हैं तो प्यूपिल आपकी बड़ी हो जाती है, और मसल को जो रिलैक्स करते हैं तो छोटी हो जाती है। ठीक उसी प्रकार से जब आप सूरज देवता के सामने जाते हैं तो आंखें आपकी छोटी छोटी कर लेते हैं ताकि उसको जो है उसका जो छिद्र है उसको छोटा कर देते हैं ताकि अधिक से अधिक लाइट अंदर रेटिना तक ना जाए, नहीं तो आँख खराब हो जाएगी। उसी प्रकार से जब आप रात में रहते हैं तो खींच लेता है बाहर से और आपको दिखता नहीं, तो बड़ी बड़ी आंखें करके देखते हो तो और जो है बड़ी हो जाती है। तो जो ये मसल्स है, मसल का कंस्ट्रक्ट कंट्रैक्ट और रिलैक्स होना 40 साल के बाद इसका जो है क्षमता कम हो जाती है। इसको बोलते हैं बोलते हैं अकोमोडेशन पावर। तो अकोमोडेट करने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है, इस वजह से आपको ग्लास लगना शुरू हो जाता है। अभी तक के अनुसार, साइंस के अनुसार, मेडिकल साइंस के अनुसार कोई ऐसा एक्सरसाइज, कोई ऐसा खाना नहीं है जिसकी वजह से आप इस चीज़ को, चश्मा जिसको लगा है तो वो हट जाए। लेकिन अगर कोई भी चीज़ अगर किसी को चालीस साल में चालीस साल में प्रॉब्लम हो रही है तो उनको आप पैंतालीस साल में हो जाए ऐसा किया जा सकता है। किसी का लेंस का पावर आज एक है और एक ही बना रहे, दो ना हो, उसको भी आप डिले कर सकते हो। कैसे, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। मोटा मोटा आप ऐसे समझ लो कि जो हमारी आंखों का जो सबसे बड़ा दिक्कत होता है वो होता है हाइड्रेशन। हमारे आँख में अगर पानी नहीं होता है तो ड्राई होता है। जब ड्राई होता है तो हमारे आँख में चलने वाली जो कैपिलरी, जो ब्लड फ्लो होता है वो भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती है। तो इस वजह से जो आँख में नमी बना के बना के रखना चाहिए आपको। तो आपको क्या करना, आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए, उनसे बोलिए कि हमको आई ड्रॉप दे दीजिए। Eye drop generally simple saline water होता है, वाटर होता है, उसमें हल्का सा नमक डाल के बनाया जाता है। वो भी कई प्रकार के आते हैं, तो डॉक्टर आपको बताएगा कौन सा आपके लिए अच्छा रहेगा, उसको आप ले लीजिए। मेरा ऐसा सुझाव रहेगा आपके लिए, आप जो है डेली डालिए, दिन में दो बार डालिए, तीन बार डालिए। इस काम पे जा रहे हैं सवेरे डाल के जाइए, लंच के टाइम में फिर डालिए, शाम को सोते समय फिर डाल दीजिए। ऐसा अगर आप लंबे समय तक करते हैं तो आपके आँख में डेफिनेटली इसका अच्छा सुधार देखने को ज़रूर मिलेगा। एक लोग का सवाल है कि मेरा मेरा उम्र जो है 59 ईयर ओल्ड है, मेरे अंदर बी ट्वेल्व की कमी है और मैं वेजिटेरियन हूँ, कोई अच्छा सा डाइट बताइए। ऐसा कि अब मैं आपको बता दूँ कि जो लोग वेजिटेरियन होते हैं उनको बी ट्वेल्व की थोड़ा दिक्कत ज़रूर होती है। आ, मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप जो है अगर आपको, जो कि इनका उन्होंने लेवल बताया वन एट्टी सेवन लेवल है, जो कि लोअर थ्रेशोल्ड के आसपास है।
बहुत कम है, बहुत कम नहीं है, बॉर्डर लाइन पे है, इसको कम नहीं बोलते हैं आप। मेरे ख्याल से तो आप सही ही हो, बॉर्डर लाइन से थोड़ा सा नीचे हो। अगर ये लेवल काफ़ी लंबे समय तक कम पड़ा हुआ है तब आप मान के चलो कि हाँ लेवल कम है। तो ऐसे में मैं आपको सलाह दूंगा, जो बी विटामिन बी ट्वेल्व को जो सबसे बड़ी दिक्कत होता है डाइजेशन। हम हम खाना खाते हैं बी ट्वेल्व, लेकिन हमारे पेट ब्लड तक उसको अब्जॉर्ब ही नहीं कर पाता है। तो हम आपसे यही करेंगे, आप अपना जो है डाइजेशन अच्छा कीजिए ताकि सारे मिनरल्स और सारे विटामिन आपको ब्लड तक पहुंचाया जा सके। अगर रही बात दवाई की, तो मैं तो आपको डॉक्टर से, मैं आपको यही सलाह दूंगा, डॉक्टर से बोलिए कोई हाई यूनिट वाला इंजेक्शन मार दे ताकि आपको टेम्पोररी रिलीफ मिल जाए। उसके बाद बी ट्वेल्व का सप्लीमेंट आते हैं, आप उसको टैबलेट बार में प्रतिदिन खाइए और लंबे समय तक खाते रहिए, जब तक खाते रहिए जब तक डॉक्टर आपको मना ना कर दे। तीसरा चीज़ है आपके लिए, जैसे दही आप खाइए, दूध खाइए और आपका मशरूम खाइए, है ना, ये सब चीज़ आप बराबर मात्रा में लेते रहिए। और साथ में याद रखें, ये सब तभी काम करे जब आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बी ट्वेल्व का डाइजेशन में बहुत दिक्कत होता है अगर आपको हेल्दी तरीके से खाना ना खाया गया है तो। ढेर सारा मस, इतना से सब्जी इतना मसाला, है ना, तो वो काम नहीं करेगा। और इतनी से सब्जी में इतना बड़ा बड़ा पूड़ी, और पूड़ी जो है पता लगा बाहर से छन के आई है, पता नहीं किस प्रकार के तेल में, तो आप जो है हेल्दी खाना खाइए, अपने आप को सही हो जाएगा। इसके अलावा एक और आता है, ईस्ट का कल्चर आता है। ईस्ट एक बहुत बढ़िया स्रोत है विटामिन बी ट्वेल्व का, तो आप उसको भी मार्केट में मिलता है, पाउडर आता है, वो भी आप जो है पानी में डाल के घोल के पिया जा सकता है उसको भी। यूएसए जाने से पहले आपको इंग्लिश लैंग्वेज आती थी? उसका उत्तर है हाँ, मुझे आती थी। अगर नहीं तो अपने इंग्लिश लैंग्वेज कैसे सीखी? उतना अच्छे से नहीं आती थी। अभी मैंने apnaamerica में एक मैंने वीडियो डाला है ये वाला, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा कि मैंने इंग्लिश कैसे सीखी, उसमें मैंने डिटेल ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। सर मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, पुराना भी हूँ, क्या आप मुझे बताएंगे कि आप जैसे कि अमेरिका में अमेरिका के नागरिक हो गए हों, इंडिया का वीज़ा लेना पड़ता है क्या आपको? हाँ, मैं अमेरि इंडिया अमेरिका का नागरिक हो गया हूँ, तो मुझे इंडिया जाने के लिए, अपने ही देश जाने के लिए मुझे वीज़ा लेने की ज़रूरत पड़ती है। हाँ, बात सही है। सर क्या आप भगवान में बिलीव करते हैं? अगर करते हैं तो हमें भी एक्सप्लेन करिए, क्योंकि हम हम भी बहुत कंफ्यूज रहते हैं। आ, इसका डायरेक्ट उत्तर है, है कि मैं डायरेक्ट पे भगवान पे विश्वास नहीं करता और इन सब चीज़ों से मैं बहुत दूर हूँ। और उसका कारण यही है कि अभी तक विज्ञान ने ऐसा कुछ, हमारे पास ऐसा कोई प्रूफ नहीं मिला है कि जो ये साबित कर सके कि भगवान होता है। इसलिए मैं इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहता हूँ, बहुत दूर रहना चाहता हूँ। एक लोगों ने सवाल किया है कि केमिकली डिफरेंस बिटवीन ghee made from दही और क्रीम, मतलब जो अगर आप दूध को ले लीजिए, दूध को एक बाटे में डाल के ऐसे ऐसे घुमाइए तो उसमें क्रीम बन जाते हैं। और दूसरा जो दही में जो मलाई बनती है फिर उसको फेंट के जो है घी बनाया जाता है। वो पूछ रहे हैं दोनों में अंतर क्या है, दोनों में कोई भी अंतर नहीं है। एज लांग वो दूध से दूध का जो सोर्स है एक है तो दोनों में कोई अंतर नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे अंतर होते हैं, जैसे कोई जानवर है उसका दूध है, उसमें मान लो कि इस इस प्रकार के फैटी एसिड पाए जाते हैं, उसी जानवर का जो शरीर में पाए जाने वाला जो फैट है उसका फैटी एसिड में अंतर होता है, वो दोनों अलग अलग चीज़ होते हैं। अगर आप वो सवाल पूछते तो मैं आपको डिटेल में समझाता। एक लोगों ने पूछा कि सर बोला जाता है कि बॉडी में हीट बहुत ज़्यादा हो गई, इसकी वजह से हमारे सर के बालों में पिंपल हो जाता है, इसका क्या कारण है? ओके, पिंपल इन्होंने बताया कि शरीर की गर्मी की वजह से पिंपल हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं है कि शरीर का कोई गर्म ठंडा होना, ऐसा कुछ है नहीं। और आप ऐसा समझ लो कि जैसे पिंपल क्या होता है, पिंपल क्या होता है कि जब हमारे जो हेयर्स होते हैं, हेयर्स के नीचे एक ग्लैंड होता है जिसे पसीना बाहर आता है, सेबेसियस ग्लैंड बोलते हैं। जब हमारे वो पोर किसी कारण से अगर बंद हो जाएं, चाहे आप तेल भी लगा लो कोई ग्रीस वाला तो भी बंद हो जाता है, अगर आप लंबे समय तक तेल लगा के रखेंगे, धोएंगे नहीं तो भी बंद हो जाता है। तो वहाँ पे जो है इन्फेक्शन होने का डर रहता है, इसकी वजह से वहाँ पे पिंपल्स निकल के आते हैं। लेकिन अब आप आते हैं आपके सवाल पे, जो बॉडी गर्म हो जाती है क्या, जहाँ तक मुझे समझता है, समझ रहा हूँ आप पूछ रहे होंगे कि जो टीन्स जो 16 साल 17 साल की जब उम्र होती है तो मुँहासे आना शुरू हो जाते हैं। उसका कारण यह है कि जब पिंपल आने के कई कारण हैं, एक हार्मोनल भी होता है। हार्मोन्स क्या होते हैं, कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जो आपके शरीर में सेबेसियस ग्लैंड का बनने का प्रक्रिया तेज़ी से बढ़ा देते हैं, तो उनको पसीना बहुत ज़्यादा होता है। अगर ऐसे कारण से अगर आप समय से नहाते नहीं हैं और उस समय से अपने बालों को अच्छे से रख रखाव नहीं कर रहे हैं, मसाज अच्छे से नहीं कर रहे हैं, साबुन अच्छे से नहीं लगा रहे हैं, तो क्या होता है कि वो पोर किसी तरह अगर कारण से बंद हुआ तो वहाँ पे फंगल इन्फेक्शन होने का चांस रहता है। बाद में वहाँ पे म्यूकस बन जाते हैं, बाद में वो जो है फूल के आपके स्किन के ऊपर आके आके दिखने लगते हैं। तो ये हार्मोनल इफेक्ट हो सकता है। सर हमारे किचन में कौन से केमिकल आसानी से मिल सकते हैं? तो हमारे किचन में तो ज़्यादातर एक आपका खाने वाला सोडा, सोडियम हाइड्रोजन फास्फेट, नमक, विनेगर है ना, इस टाइप के केमिकल तो आपको हमेशा मिल जाएंगे। इन तीनों को ही यूज़ करके आप बहुत ढेर सारा मैजिक, केमिस्ट्री वाला मैजिक आप आराम से कर सकते हैं। सर आप इतना खुश कैसे रहते हैं? हमें हमने भी रहना है, रहते हैं मगर आप जितना नहीं। अगर आप अपने गांव में नौकरी करते तब भी क्या इतना खुश रहते? <laughs> ओके, जी हाँ, मैं बहुत खुश रहता हूँ। मुझे फालतू के चीज़ों में ज़्यादातर मैं इन्वॉल्वमेंट मेरा नहीं रहता है। मैं उन चीज़ों से दूर रहता हूँ जिससे मुझे लगता है कि इसमें रहने के मुझे जो है मेंटली मुझे प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो मैं वहाँ से बहुत दूर रहता हूँ।
बाकी आ, हम हम अमेरिका में हैं, हमारी फैमिली इंडिया में रहती है, हमारे मम्मी पापा भाई बहन और सब हम हमारे जीजा और उन सबके बच्चे सब रहते हैं। मेरे सभी से मेरे अच्छे संबंध हैं, सबसे बातचीत करता रहता हूँ। पता नहीं मैं मैं कैसे इसका जवाब दूँ, मुझे खुद ही नहीं समझ में आ रहा है। मैं इतना कह सकता हूँ कि मैं बहुत सी चीज़ों के चीज़ों को मैं कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे पैसा, मैं अपने लाइफ से मतलब उस चीज़ को कभी एक कभी भी ज़िंदगी में मैंने अहमियत कभी नहीं दिया। चूँकि शुरू में जब मैं पढ़ाई कर रहा था पैसे ने मुझे बहुत परेशान किया था। एक समय मैंने प्रतिज्ञा किया था कि एक समय आएगा ऐसा कि तुम मेरे पीछे भागोगे परछाई की तरह, है ना। वो सब चीज़ें मैं बोला था उस समय, तो वो दिन है, वो आज का दिन है। तो मैं जब मैं पैसा को मैं अहमियत नहीं देता हूँ तो पैसा पैसा खुद हमारे पीछे चल के आता है, ऐसा मतलब मुझे फील होता है। लेकिन जब मैं पैसा के पीछे भागता हूँ तो हमको उतना ही कष्ट होता है। तो मुझे लगता है अपने जीवन से मैंने पैसा को पूरी तरीके से अहमियत उतना नहीं दिया। पैसा बहुत ज़रूरी है अपने जीवन यापन के लिए, अपने बच्चों के स्कूल के लिए, फीस के लिए, बीमार हो गए वगैरह वगैरह। लेकिन मैं कभी उस चीज़ के लिए कभी मैंने भागा नहीं। और जितने भी हमारे घर वाले हैं इंडिया में, उन सबके में मेरा रिलेशन अभी तक मैं आज सबसे बहुत अच्छे से बात करता हूँ, सबसे मिलजुल के रहता हूँ, सब कुछ मेरी फैमिली मैं लाइफ मैं अपना अमेरिका में मेरा ब्लॉगिंग वीडियो आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। तो मुझे भगवान ने मैंने मुझे इतना मैंने मांगा था, हमको इतना मिल गया है। तो मुझे जो है किसी भी प्रकार का शिकायत गिला नहीं है, किसी प्रकार से शिकायत नहीं है, किसी प्रकार से गिला शिकवा नहीं है। तो गिला शिकवा नहीं है तो खुश तो आप आराम से रह सकते हो। और खुश रहने का दूसरा एक तरीका जो मैं आपको सजेशन दे सकता हूँ वो है पेशेंस, धैर्य। कोई भी चीज़ घटना आपके साथ हो रही है, अगर आपके पास धैर्य दीजिए, उस चीज़ को धैर्य रखिए। अगर आपको टेम्पोररी है तो पंद्रह बीस मिनट का समय दीजिए, अगर कुछ है लंबा तो घंटों भर का समय दीजिए, और लंबा है तो चौबीस घंटे का समय दीजिए। अगर आपको लगता नहीं मिलेगा तो उसको उस हिसाब से धैर्य जो छोटा होता है उनके लिए सामने बहुत ज़िंदगी कठिनाई में हो जाती है। जैसे कि मान लो कि आपके पास एक पेन है और आपको बहुत अच्छा लगा, आपने मांगा कि हमको दे दो और उसने कहा हम नहीं देंगे, और नहीं उसने कहा कि हम देंगे लेकिन कल देंगे, तो आपने कहा नहीं मुझे अभी चाहिए, उसने कहा नहीं हम तुम्हें कल दे तो देंगे ना, कहना नहीं मुझे अभी चाहिए। तो कोई भी चीज़ अगर आपको तुरंत चाहिए होता है ना तो वहीं से शुरू होता है आपका कष्ट, कष्टमय जीवन। तो आपको स्ट्रेस होने लगता है कि यार मैंने इसके लिए इतना किया और ये पेन हमने ही खरीद के इसको दिया है, आज हम उसको मांग रहे हैं, हमको दिया दे नहीं रहा है, और ये पेन ही तो है, मैं कौन सा खा जाऊंगा, इसको थोड़ा सा लिख के तो वापस तो कर दूंगा। ये सब सारी चीज़ें आप अपने मन में सोचेंगे, वही चीज़ आपको आपके अंदर विकार पैदा करेगी। फलस्वरूप आपको टेंशन में रहेंगे, खुश नहीं रहेंगे, बोलने का मन नहीं करेगा, उसका गुस्सा किसी और पे उतार देंगे वगैरह वगैरह। मैं ज़्यादा फिलोसॉफिकल चीज़ें नहीं जानता हूँ, इसलिए मैं आपको शायद इस प्रश्न का सीधा सीधा जवाब नहीं दे पाया, इसके लिए मैं क्षमा मांगता हूँ।
ओके सर, झारखंड से एक चावल को दारू होती है, वो दारू होती है या नहीं पता नहीं, इसलिए यूज़ रिव्यू करें प्लीज़। मुझे लगता है कि बी ट्वेल्व की कमी पूरी कर सकती है। मतलब बिहार में, झारखंड में कोई ऐसा दारू है जो चावल से बनती है, उससे बी ट्वेल्व की पूरी किया जा सकता है? उसका उत्तर है नहीं। वो बेसिकली जो दारू होता है वो दारू होता है, वो उसमें बी ट्वेल्व की मात्रा होगी मैं नहीं कह सकता, हो भी सकता है, लेकिन जो मेजॉरिटी ऑफ चीज़ है वो बेसिकली वो दारू है। जब उस चीज़ को पीजिए तो दारू समझ के पीजिए, न कि बी ट्वेल्व समझ के पीजिए। तो बी ट्वेल्व का इलाज नहीं है दारू। अच्छा, एक सवाल है जो सब मेरे से सबसे ज़्यादा लोग पूछते हैं कि मैं करता क्या हूँ अमेरिका में इतने साल से। तो मैं जो है इंडिया में पीएचडी किया था जूलॉजी सब्जेक्ट से, और मैं सीडीआरआई लखनऊ से पीएचडी किया हुआ है। मेरे जो सुपरवाइज़र थे उनका नाम था डॉक्टर एस के पुरी। जो मेरा काम था वो है एंटी मलेरियल ड्रग रेजिस्टेंस में मैंने काम किया था। उसमें क्या होता है कि जब एंटी मलेरियल ड्रग किसी को देते हो तो मलेरिया जो है रेजिस्टेंट हो जाता है, जिसकी वजह से दवाई काम करना बंद हो जाती है। तो हमने हमारे लैब में हमने क्या किया था कि हमने एक मलेरिया पैरासाइट था जो चूहों में मलेरिया होता है, उस वाले मलेरिया पैरासाइट में हमने उसको लैब में रेजिस्टेंट बना दिया था। थोड़ा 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 ड्रग दे करके, आज थोड़ा सा दिया, कल थोड़ा सा और दिया, कल थोड़ा सा और दिया। ये जो है अढ़ाई तीन साल तक लंबा प्रक्रिया चलने के बाद वो पैरासाइट में जो है रेजिस्टेंट पैदा हो गया। और जब रेजिस्टेंट पैदा हो गया तब हम उस पर मैकेनिज्म फाइंड आउट कर सकते हैं कि आखिर में इसके बॉडी में ऐसा क्या चेंज आया जिसकी वजह से रेजिस्टेंस पैदा हुआ, ताकि अगर नेचर में कोई मलेरिया पैरासाइट किसी ड्रग के प्रति रेजिस्टेंट हुआ तो उसको कैसे क्योर किया जा सकता है। तो ये मेरा पीएचडी का थीसिस था। और उसके बाद मैं पोस्ट डॉक करने अमेरिका आया। अमेरिका में मुझे तेरह चौदह साल हो गए और अभी मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। और प्रोफेसर का मतलब ये नहीं कि मैं teaching का काम करता हूँ। Teaching मेरा साल में एक या दो क्लास लगते हैं। इसी वीक मुझे एक पढ़ाना है। मेडिकल स्टूडेंट होते हैं, पीएचडी स्टूडेंट भी हो सकते हैं, उसमें से कोई दोनों भी हो सकते हैं। तो मेरा एक क्लास हर साल मुझे पढ़ाना होता है। ठीक है, तो मैं पढ़ाता हूँ जीन थेरेपी के बारे में, और मेरा जो काम है वो फुल टाइम research है, तो इसलिए मैं जो है मैं अपने आप को साइंटिस्ट बोलता हूँ। पीच के अलावा आपका कौन सा फ्रूट पसंद है? <laughs> जैसा कि मैंने आपको बताया कि अमेरिका में बहुत से फ्रूट्स हैं, लेकिन मुझे पीच ज़्यादा अच्छा लगता है। एक और फ्रूट्स है, उसको नेक्टरिन बोलते हैं, पीच के जैसा ही होता है, वो भी फ्रूट्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। एक लोगों ने प्रश्न किया नहाने का सोप जल्दी से क्यों गल जाता है, बताइए। देखो, नहाने का जो साबुन आता है मार्केट में आपको दस रुपये पंद्रह रुपये से लेकर के तीस चालीस रुपये तक का एक साबुन मिलता है। साबुन में बनता है सोप बेस से। सोप बेस कहाँ से आता है? चाइना से आता है। इंडिया में ज़्यादातर सोप बेस चाइना से लाते हैं, उसको पिघलाते हैं और उसमें मिलाते हैं फिलर। ये फिलर आपका खुशबूदार हो सकता है, चलो खुशबूदार तो चलो ज़्यादा मात्रा में नहीं डालते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ मिलाते हैं वो उसमें मिलाते हैं मिट्टी। मिट्टी का पाउडर होता है और उसमें मिलाते हैं रेत का पाउडर, और और भी कुछ ऐसे फिलर मिलाते हैं तो ताकि आप एक साबुन से तीन साबुन बना सकें। तो जो प्योर सोप बेस होता है वो नहीं गलता, लेकिन जब आप जितना ज़्यादा फिलर डालते हो साबुन में नहाने के दौरान वो उतना ज़्यादा तेज़ी से पिघलता है। एक लोगों ने कहा कि भैया आप अपने देश के भारत में क्यों नहीं रहते, क्या आपको अपना देश अच्छा नहीं लगता, और क्या अमेरिका में लोग अपने वालों से अच्छे से बातचीत करते हैं? बहुत बढ़िया सवाल है भैया। देखो, मुझे अपना देश बहुत प्यारा है, मुझे अपना देश बहुत अच्छा लगता है। मैं सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं मैं अपने दिल की बात बता रहा हूँ। अभी तक मैं इंडिया का पासपोर्ट, मुझे ग्रीन कार्ड मिल गया है, मैं अमेरिकन सिटीजनशिप मिल गया है, लेकिन इंडिया का जो पासपोर्ट है मैंने जमा नहीं किया है, सिर्फ इसलिए कि मेरा बड़ा मोह है उसके प्रति। अगर हम पासपोर्ट अगर हम जमा नहीं करते हैं इंडिया का, तो हमको इंडिया जितनी बार जाएंगे हमको पासपोर्ट, हमको इंडिया से वीज़ा बनवाना पड़ता है। अभी मैं पिछली बार एक साल पहले गया तो मुझे वीज़ा बनवाना पड़ा। अगर मैं पासपोर्ट इंडिया वाला अमेरिका को जमा कर दूँ तो हमको एक ओ आर सी कार्ड बनता है, उस कार्ड के आधार पे हम कई बार आ जा सकते हैं और उसमें पैसा भी कम लगता है, वीज़ा आपको हर बार नहीं लगवाना पड़ता है। लेकिन इसके बावजूद भी मैं अभी तक पासपोर्ट जमा नहीं किया, वो जमा कर दूंगा मैं एट सम पॉइंट, लेकिन मेरा इमोशनली थोड़ा अटैचमेंट है मैं उस चीज़ से, तो मैं अभी तक नहीं दिया हूँ। और रही बात अच्छा लगने और ख़राब लगने की बात, मैं बात बताऊँ कि हमारी जो लाइफ है बचपन की, बहुत ही हमारा परिवार गरीबी से बीता था और अमेरिका आने से वो सब सारी चीज़ें सॉल्व हो गई। जो एक नॉर्मल परिवार में जितना चीज़ जो भी सहूलियत होनी चाहिए, कोई बीमार है तो उसका, उसका दवाई के लिए पैसा है कि नहीं, किसी का शादी पड़ रहा है तो उसके लिए पैसा है कि नहीं, कोई पढ़ना चाहता है उसके लिए फीस है कि नहीं, ये सब सारी चीज़ें समस्याओं का समाधान अगर हो पाया है तो वो सिर्फ अमेरिका आने की वजह से हुआ है। लेकिन मेरा दिल हमेशा भैया, मैं मैं तो चाहूँ तो गांव में ही रहूँ। अगर इसका अगर सबूत देखना चाहते हैं तो मेरा अपना अमेरिका पे मैंने ब्लॉगिंग के सारी वीडियो आप देख लीजिए, जब मैं इंडिया गया तो आपको समझ में आ जाएगा कि मुझे अपना गांव देश कितना अच्छा लगता है। ओके, तो इस तरह से प्रश्न उत्तर की प्रक्रिया यहाँ पे होती है समाप्त। अगर आपका प्रश्न हमने सम्मिलित नहीं किया है तो आपसे मैं क्षमा मांगता हूँ। आप आपको इसी तरह से कमेंट करते रहिए, मैं आपको जो है फिर से Q and A question डालूंगा। अभी मैं अपना अमेरिका में एक Q and A डालने वाला हूँ इसी तरीके से, वो आप चाहो तो वहाँ पे Q and A डाल दीजिएगा, मैं आपके प्रश्न का जवाब वहाँ दे दूंगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।